वैसे तो हमारे प्रद्वी पर अनेक प्रकार के खुबसूरत जीब पाए जाते हैं मगर आज हम आपको दुनिया का सबसे खुबसूरत जीब यानि कि वाइट एनिमल के बारे में बताने वाले हैं जिने आपने अब तक नहीं देखा होगा और एक बार देखने के बाद आप जरूर सोचेंगे कि वाओ कितना खुबसूरत है ये पिकॉक आप मोर के बारे में तो जानते ही होंगे क्योंकि हमारे देश के राष्टे पक्षी भी है और ये अपने सुनहरे और खुबसूरत पंक के लिए काफी मशूर है सोचिए दोस्तों यदि मोर का फंक सफेद हो जाए तो क्या होगा अपने जीवन में आज तक कभी सफेद मोर आपने नहीं देखा होगा तो आज देख लीजिए सफेद मोर देखने में काफी खुबसूरत दिखाई देते हैं और इसी कारण लोग इने देखने के लिए काफी दूर दूर से आते हैं और इनकी खुबसूरती में चार चान तब लग जाता है जब ये नर्त्य कर रही होते हैं सफेद मोर देखने में पूरी तरह दूद की तरह सफेद होते हैं दोस्तों अगर बात मगरमच की की जाए तो इतने खतरनाग और ड्रावने होते हैं कि लोग उनके पास जाना तो दूर उनको देखने से ही डर जाते हैं मगर क्या आपने अपने जीवन में कभी सफेद मगरमच को देखा है वैसे तो एल्बिनो एक जनेटिक बिमारी है जिसमें तवचा और भाल पूरी तरह सफेद हो जाते हैं यदि इनकी तुलना दूसरे तरह के मगरमच से करें तो उनकी तवचा काफी मोटी और सक्त होती है मगर एल्बिनो मगरमच की तवचा मुलायम होती है जिसे शिखारी आसानी से इने जखम दे रेते हैं इनकी तवचा इतनी कोमल होती है कि अधिक धूब लगने पर इनकी तवचा जल जाती है ये सब जानने के बाद आप समझ गए होंगे कि एलबिनो बागरमच प्रकरती में नहीं रह सकते और इसी कारण अधिकतर ये चड़या घर में ही देखने को मिलते हैं और ये तने खूबसूरत और मनुहर देखते हैं कि लोगने देखने के लिए चड़या घर में जाते हैं आपने अपने जीवन में जंगल का राजा यानि कि शेर को तो देखा ही होगा मगर शायद ही आपने सफेद शेरों को देखा होगा क्योंकि सफेद शेर काफी दूलब होते है सफेद शेर बाकी शेरों के मुकाबले उतने घा तक नहीं होते या धिकांशत है छोटे जानवरों का शिकार करते है आप शायद यह नहीं जानते होंगी कि जब सफेश शेर का बच्चा पैदा होता है तो वो अंधा होता है और करीब तीन साल तक अपनी माँ पर निर्भर रहता है इसी कारण सफेश शेर पूरी दुनिया में खत्म हो रही है और एक सर्वे के अनुसार 2018 में हमारी दुनिया में सफेश शेरों की तादात केवल 100 थी और शायद कुछ सालों बाद प्रत्वी से शेर विलुप्त भी हो सकते हैं वाइट स्नेक आप में से शायद ही कोई ऐसा इंसान होगा जो सांपों से लगाव रखता होगा और वो उनके करीब जाने की हिर्मत रखता होगा क्योंकि सांप जैसे खतनाक जीव से सभी लोग दूरी बना कर रखते हैं मगर आपने सफेश सांप नहीं देखा होगा सफेश सांप देखने में इतना खुबसूरत होता है कि कोई से देखने के बाद इसके पार जाय बिना नहीं रह सकता मगर आप ऐसी गलती कभी मत करिएगा क्योंकि सांप सफेद हो या काला वो आपकी मौत का कारण बन सकता है वैसे तो सफेश सांप भी काफी कम पाय जाते हैं और आपी ने आसानी से नहीं देख सकते है वैट टाइगर जंगल का सबसे खतनाख शिकारियों में टाइगर का नाम सबसे उपर आता है इस सरीर से भारी भर कम होते हैं जो देखने में काफी भयानग दिखाई देते हैं मगर क्या हो यदि टाइगर पूरी तरह सफेद हो जाए दोस्तों हमारे जंगर में सफेद टाइगर पाए जाते हैं मगर ये काफी दुरलब होते हैं और कभी कभी ही देखने को मिलते हैं यदि इनकी शारेविक विशेषता की बात करें तो ये बाकरी टाइगर के मुकाबले उतने बलवान नहीं होते हैं और इसी करण के शिकार करने में उतने सक्षम नहीं होते हैं दोस्तों यदि आपको सफेद टाइगर देखना है तो आपको चुड़िया घर जाना होगा क्योंकि ये वहीं पर दिखने को मिलती हैं दुनिया के सबसे लंबे जीव में शुमार ज इस टंड में पाया गया ये जराफ काफी अलग दिखाई देते हैं और इसी करण बाकी जराफ इसे अपने आसपास आने नहीं देते हैं मगर सबसे दुख की बात ये है कि कुछ शिकारी आदमी उने इसे मार डाला और सफेद जराफ इस दुनिया से अलविदा हो गए आपक सकते हैं कि कोई हाथी बहुत खूबसूरत दिखाई दे सकता है दोस्तों हमारी प्रत्वी पर सफेद हाथियों की प्रजाती भी पाय जाती है जो देखने में काफी खूबसूरत दिखाई देते हैं मगर इनकी प्रजाती भी धिर धिर खत्म होती जा रही है और मात्र कोछी संख्या में ये हमारे प्रत्वी पर बची हैं। दोस्तों आज की वीडियो में आपने अनेक ऐसे जानवरों को देखा जो सभी जानवरों से काफी अलग दिखाए देते हैं। मगर क्या आप जानते हैं कि कोछ जानवर आकर सफेद कैसे होते हैं। असल में जीवों के शरी के अंदर मेलरी नाम का पदार पाय जाता है जिसके कारण जीवों की तुचा का रंग बनता है यदि इसी की कमी शरी में हो जाती है तो हमारी तुचा सफेद हो जाती है आपको कौन सा जीव सबसे खुपसूरत लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चनल स्काइप इडिया को सबस्क्राइब करना बिल्कुल न भोलेगा दोस्तों आज के लिए बस इतना ही गुड़ बाई बाई बाई